नमस्कार ओमकार जी, बहुत स्वागत है आपका मेरे शो में।
नमस्कार, बहुत धन्यवाद।
सर, Kangana Ranaut इस समय राजनीतिक गलियारों में सॉफ्ट टारगेट बनी हुई हैं। सच बोलना, सच दिखाना कितना चुभता है, यह बिल्कुल साफ-साफ दिखाई दे रहा है। एक तो उनकी फिल्म Emergency रिलीज़ होने को है, जिससे पंजाब का टेम्परेचर बहुत बढ़ा हुआ है। इस पर भी बात करेंगे, लेकिन पहले हम ये देखते हैं कि किसान, ग्वालियर के किसानों ने कंगना को मानहानि का नोटिस भेजा है। इसमें कहा गया है कि अगर सात दिन के अंदर उन्होंने माफ़ी नहीं मांगी तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे। प्रियंका गांधी वाड्रा के पति रॉबर्ट वाड्रा, वो भी इसमें कूद पड़े हैं। उन्होंने Kangana Ranaut की टिप्पणी की आलोचना की है और कहा है कि उन्हें संसद सदस्य बने रहने का कोई हक नहीं है। तो ये सब क्या चल रहा है?
क्या इसका जवाब दिया जाए और क्या इन लोगों पर टिप्पणी की जाए? कौन है ये ग्वालियर के किसान? ये सारे किसानों के ठेकेदार कहाँ से बन गए? और ये रॉबर्ट वाड्रा कौन सा किसानों का हितैषी है जिसने किसानों की जमीनें जो हैं वो हड़पी थी भूपेंद्र सिंह हुड्डा सरकार के साथ मिलकर के? शिकोहपुर के किसानों की जो ज़मीन का मामला था, जिसको बहुत सस्ते रेट में उनका लैंड यूज़ वगैरह चेंज करके खरीद ली थी और फिर एक बड़े डेवलपर को वो बेच दी थी। वो सब कांड और केस जो है वो बहुत सारे लोगों के जहन में होगा। लेकिन चलिए ठीक है, अगर ये किसानों के इतने बड़े हितैषी बन गए हैं तो बने, कोई रोक थोड़ा रहा है। लेकिन क्या कहा है Kangana Ranaut ने? Kangana Ranaut ने तो ये नहीं कहा है कि साहब किसान जो हैं वो कोई देशद्रोही हैं। उन्होंने तो नहीं कहा है कि किसान जो आंदोलन कर रहे थे वो गलत तथ्यों को लेकर के था, गलत मांगों को लेकर के था, ऐसा तो कुछ नहीं कहा है। उनका जो बयान है, उनका बयान तो ये है कि किसान आंदोलन के दौरान रेप हुए, इसके अलावा मर्डर हुए, तो वो हुए, इसमें क्या गलत है? क्या हुआ था कुंडली बॉर्डर पर? एक 35 साल के पंजाब के दलित युवक को, लखबीर को अंग भंग करके निहंगों ने पुलिस बैरिकेड पर टांग दिया था, उसको मार डाला गया था, उसके हाथ पैर गर्दन काट दी गई थी। और वो तस्वीर तो सारे सोशल मीडिया पर है, वो खबर भी सारे सोशल मीडिया पे आज की तारीख में भी है। उस समय तमाम जो मेन स्ट्रीम मीडिया था उसमें भी वो चली थी।
रेप हुए थे, इसमें भी क्या गल, गलत बात कह दी? भिवानी से एक अनिल मलिक नाम का जो है युवक गिरफ्तार किया गया था, उसके बाद उसके तीन और साथी जो हैं उनके खिलाफ जो है कार्रवाइयाँ हुई थी, एफआईआर दर्ज हुई थी। बहादुरगढ़ और कुंडली ठीकरी बॉर्डर के बीच में जो टेंट वेंट लगे हुए थे, वहां पर एक बंगाली लड़की के साथ में रेप हुआ था। तो कंगना रनौत ने कौन सी गलत बात कह दी? लेकिन संकट ये है ना कि ये सब कहने की हिम्मत और साहस और दुस्साहस आज के राजनीतिक दलों में नहीं है, जो कंगना रनौत में है। कंगना रनौत का जमीर अभी जिंदा है। जहां तक बात ये है कि साहब उनकी फिल्म को लेकर के पंजाब में ये हो रहा है या पंजाब में वो हो रहा है, तो क्या है उनकी फिल्म में? वो Emergency को लेकर के, इंदिरा गांधी के कैरेक्टर को लेकर के, राजनीतिक जीवन को लेकर के उन्होंने जो भी कदम उठाए थे एज प्राइम मिनिस्टर, उसको लेकर के वो फिल्म बनी है। और Emergency जो है इस देश के डेमोक्रेसी पर सबसे बड़ा कलंक है, सबसे बड़ा धब्बा है, काला धब्बा है। उस पर अगर कोई फिल्म बनाने का साहस कर रहा है, जैसे विवेक अग्निहोत्री ने कश्मीर फाइल्स बनाई थी, एक और डायरेक्टर ने केरल जो है स्टोरी बनाई थी, इसी तरीके से कुछ-कुछ डायरेक्टर और प्रोड्यूसर्स जो हैं वो हिम्मत जुटा रहे हैं उन पहलुओं पर जो इस देश के इतिहास के, राजनीतिक इतिहास के, सामाजिक इतिहास के काले अध्याय हैं, उनको किसी तरीके से सामने लाया जा रहा है। तो पूरा जो इकोसिस्टम है, इनको आग लगी हुई है कि इन दबे छिपे अध्यायों को सामने क्यों लेकर के आया जा रहा है। क्या ये सच नहीं है कि इंदिरा गांधी ने लोकतंत्र की हत्या की थी, संविधान की हत्या की थी? क्या ये सही नहीं है कि 25 जून 1975 को इस देश पर Emergency थोप दी गई थी? क्या ये सही नहीं है कि लोगों के जो मौलिक और मूल अधिकार थे उनको कुचला गया था? क्या ये सही नहीं है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता छीन ली गई थी? क्या ये सही नहीं है कि मीडिया का दमन किया गया था, उनको घुटनों पर चलने के लिए मजबूर कर दिया गया था? और आई के गुजराल ने जब मना कर दिया कि मैं तो मीडिया को सेंसरशिप के लिए मजबूर नहीं करूंगा, तो उनकी जगह इंदिरा गांधी ने विद्याचरण शुक्ला को सूचना प्रसारण मंत्रालय सौंप दिया था। और उसके बाद जो कुछ हुआ, इंडियन एक्सप्रेस को छोड़ करके सारा मीडिया ही एक तरीके से कीड़े मकोड़ों की तरह रेंगने के लिए मजबूर कर दिया गया था।
ये सच है और ये भी सच है कि इंदिरा गांधी ने और कांग्रेस ने पहले तो भिंडरावाले को पाला, उसको खड़ा किया और जब वो महादैत्य बन गया और स्वर्ण मंदिर में, हरमंदर साहब में जाकर के सैकड़ों आतंकवादियों और हथियारों के साथ उसने शरण ले ली और वहीं से वो खालिस्तान की मुहिम चलाने लगा, तो उसके बाद उन्हीं इंदिरा गांधी को ऑपरेशन ब्लू स्टार करना पड़ा। बराड़ साहब को मेरठ से अमृतसर रवाना होने के लिए कहा गया। बराड़ साहब अपने परिवार के साथ विदेश यात्रा के लिए तैयार हो रहे थे, उनकी टिकट बुक थी, उनके जाने और आने की टिकट बुक थी, विदेश यात्रा पर रवाना होने वाले थे। अचानक उनको कहा गया कि चूंकि आप भी उसी जिले से ताल्लुक़ रखते हैं जिस जिले का भिंडरावाला है, तो आप बेहतर तरीके से जानते समझते हैं, और फिर उनको अचानक अपनी विदेश यात्रा रद्द करके अमृतसर के लिए रवाना होना पड़ा था। और बराड़ साहब के नेतृत्व में ही पूरा ऑपरेशन ब्लू स्टार हुआ। उसके बाद जो कुछ हुआ है वो अपने आप में अनफॉर्चुनेट है कि अकाल तख्त साहब को भी जो है डिस्ट्रॉय कर दिया गया, जो टैंक वहाँ पर लगाए गए थे हरमंदर साहब में, स्वर्ण मंदिर में, जो कभी नहीं हुआ था वो अनफॉर्चुनेट घटनाएं हुई। और उसके बाद जो कुछ हुआ वो अब इतिहास का हिस्सा है। इंदिरा गांधी की हत्या उन्हीं के दो सिख सुरक्षा कर्मियों ने कर डाली, सतवंत और बेअंत ने। सतवंत की तो उम्र ही बहुत कम थी, वो जट सिख था और बेअंत जो है वो रामदासिया सिख था। इन दोनों ने मिलकर के इंदिरा गांधी को उन्हीं के सरकारी आवास, प्रधानमंत्री आवास में मार डाला था। अब संकट ये है कि इस सच्चाई को चूंकि फिल्म में फिल्माया गया है, दिखाया गया है, और चूंकि Emergency और ऑपरेशन ब्लू स्टार को फिल्माया गया है, तो अब बहुत सारी ताकतें हैं जो कह रही हैं कि भिंडरावाले को मत दिखाओ। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि इंदिरा गांधी की उनके सिख सुरक्षा कर्मियों ने हत्या की, ये सीन मत दिखाओ। बहुत सारे लोगों के पेट में ये दर्द है कि Emergency क्यों दिखाई जा रही है। तो ये उनकी प्रॉब्लम है, ये उनका दर्द है, ये उन, उनकी कहना चाहिए कि वो असहज हैं अपने इस काले अतीत की वजह से। उसके लिए Kangana Ranaut को जान से मारने की धमकी देना, उनकी फिल्म को रिलीज ना होने देना, उसके खिलाफ सैकड़ों शिकायतें भारतीय प्रमाणन बोर्ड के पास भेज देना, अदालतों में जाकर के उसको चैलेंज करना, ये शो करता है कि एक वर्ग है जो अब असहज है इन चीजों को लेकर के।
क्योंकि वो दौर इस देश ने और दुनिया ने देखा है जब कांग्रेस के कई नेता कटघरे में थे सिख विरोधी दंगों को लेकर के जो दिल्ली में हुए थे। तीन हजार सिखों का कत्लेआम कर दिया गया था इंदिरा गांधी की हत्या के बाद। ये काले धब्बे, ये काला अध्याय, ये नहीं चाहते हैं कि जो आज की पीढ़ी है उसके सामने कोई फिल्म मेकर लेकर के आए। और यही वजह है कि इनकी बौखलाहट, इनका गुस्सा अब कंगना रनौत के ऊपर फूट पड़ा है।
अ, सर आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन आज चंडीगढ़ कोर्ट में एक याचिका दायर की गई है कि इस फ़िल्म पे रोक लगाई जाए। तो पंजाब के लोग सच नहीं देखना चाह रहे, एक ऐसा संग अ, संगठन है जो सच को नहीं देखना चाह रहा है। आई I mean mean, और भी बहुत सारे लोग हैं जो इसकी रिलीज़ को नहीं चाह रहे हैं, इसको रोका जाए, लेकिन पंजाब में ज़्यादा मिर्चें लग रही हैं कुछ लोगों को।
हमारे देश में एक संविधान है, उस संविधान में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता हर नागरिक को दी गई है, हर मीडियम को दी गई है। वो चाहे फिल्म बनाने वाले हैं, चाहे डॉक्यूमेंट्री बनाने वाले हैं, चाहे अखबार निकालने वाले हैं या पोर्टल्स ऑनलाइन चलाने वाले हैं, जितने भी मीडियम हैं उन सबको अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है। कोई फिल्म अगर बनी है उसको कोई प्रदर्शन से रोक नहीं सकता, कोई अदालत भी नहीं रोक सकती, जब तक कि उसमें तथ्यों के विपरीत कुछ ना दिखाया गया हो तब तक तो नहीं रोक सकती। अगर तथ्यों को तोड़ मरोड़ करके पेश किया गया है, सच्चाई से इतर कुछ चीजें हैं, तो कोर्ट हो या प्रमाणन बोर्ड हो, जिसको पहले सेंसर बोर्ड कहा जाता था, वो केवल वो संशोधन करने के लिए कह सकता है फिल्म मेकर से, लेकिन फिल्म के प्रदर्शन को तो कोई नहीं रोकता है, आज तक नहीं रोका गया, तो ये भी नहीं रुकेगी। आप याचिकाएं करते रहिए, आप कुछ समय के लिए अवरोधक बन सकते हैं, लेकिन फिल्म का प्रदर्शन तो नहीं रोक सकते।
सही कह रहे हैं सर। एक लाइटर नोट पे एक और चीज़ अ, आपके नोटिस में लाना चाहती हूँ मैं। एक टीवी चैनल पे कंगना रनौत से ये पूछा गया कि rahul gandhi Emergency को किस तरीके से लेंगे, कैसे देखेंगे, तो कंगना ने एक बड़ा इंटरेस्टिंग जवाब दिया। उन्होंने कहा कि राहुल घर पर टॉम एंड जेरी देखेंगे तो उन्हें ये फ़िल्म कैसे समझ आएगी, यानी कि <laughs> rahul gandhi की तो भत पिट गई एक तरह से।
कंगना, कई बार मैं सोचता हूं कि कंगना ज़्यादा मुंहफट है, ज़्यादा ही स्पष्टवादी है और कई बार कुछ ऐसी टिप्पणियां कर जाती है जो उन लोगों के लिए एक नाराज़गी का सबब छोड़ देती है। तो कंगना अब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, मंडी का प्रतिनिधित्व करती हैं, भारतीय जनता पार्टी की लोकसभा सदस्य हैं और जब आप राजनीति में आ जाते हैं तो फिर बहुत सारी चीज़ों पर आपको पर्देदारी भी रखनी पड़ती है, बहुत संतुलित आपको आचरण करना पड़ता है, व्यवहार करना पड़ता है और ऐसी बातों से भी आपको परहेज करना होता है जो आपके लिए, आपकी पार्टी के लिए या अगर सत्ता में आपकी पार्टी है तो सत्तारूढ़ दल के लिए भी असहज स्थितियों का निर्माण करे। लेकिन उनको अगर टिकट दिया गया है तो पार्टी ये जानती थी, पार्टी का नेतृत्व ये जानता था कि कंगना का कुल मिलाकर के कैरेक्टर क्या है, उनकी उनकी ख्याति किन चीज़ों को लेकर के है और वो बोल देती हैं, ये भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व को पता था। उनको ये भी पता था कि ये एक जानी मानी अभिनेत्री है, उनको ये भी पता है कि ये फिल्म निर्माण भी कर चुकी है, निर्देशन भी कर चुकी है। जब उनको टिकट दिया गया तो उनको ये भी जानकारी होगी कि Emergency नाम से उनकी फिल्म जो है वो पोस्ट प्रोडक्शन में है और वो प्रदर्शित होगी ही होगी। और पार्टी नेतृत्व को ये भी पता है कि वो उसकी विचारधारा क्या है kanganaranaut की और किस तरीके से वो कांग्रेस को और पूरे इकोसिस्टम को, किसान आंदोलन के तौर तरीकों को क्रिटिसाइज कर चुकी है। बीजेपी नेतृत्व को ये भी पता है कि वो केवल जो क्वीन फिल्म बनी थी उस उसकी वजह से उसकी प्रसिद्धि नहीं हुई, ये विवादों की भी क्वीन है, रानी है और विवादों से उसका नाता रहा है।
<laughs> जी, जी।
तो ये सब पता है उनको, पर पिछले दिनों जो भी कुछ हुआ था उसको लेकर के भाजपा नेतृत्व ने उनको फिर से एक मैसेज दिया है। जेपी नड्डा से भी उनकी दो दिन पहले मुलाकात हुई है और ये माना जा रहा था कि इस फिल्म के प्रदर्शन के बाद, अभी फिल्म का प्रमोशन चल रहा है, अलग-अलग चैनलों पर जाती हैं, वहाँ जानबूझ करके एंकर ऐसे सवाल उनसे पूछते हैं जिससे थोड़ी कंट्रोवर्सी शुरू हो, उनको टीआरपी मिले।
जी।
कंगना भी चाह रही होगी कि उनका फिल्म का ठीक तरीके से प्रदर्शन, प्रमो, प्रमोशन हो और चर्चाओं में हो, विवादों में घिरे, विवादों में कोई फ़िल्म घिरती है तो ज़ाहिर है उसका एक अपना अलग तरीके का प्रमोशन होता है, उसकी चर्चा होती है।
वेरी ऑब्वियस, बिल्कुल।
एक बड़ा वर्ग होता है जो फिर सिनेमा घरों तक जाता है, मल्टीप्लेक्स तक जाता है। तो अभी तो सबका यही काम है, सब राजनीति ही कर रहे हैं, कंगना भी राजनीति कर रही है, उसको भी अपना फ़िल्म का प्रमोशन करना है। और जो जो याचिकाएँ दाखिल कर रहे हैं, बयानबाजी कर रहे हैं, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, वो भी सब राजनीति ही कर रहे हैं। पर ये यहाँ तक सीमित रहना चाहिए, इससे आगे किसी को भी सीमाएँ नहीं लांघनी चाहिए।
लेकिन आप सीमा की बात कर रहे हैं तो उनको तो जान की धमकी भी मिल रही है ना। ये तो फिर कुछ ज़्यादा हो जाता है।
नहीं, कंगना को तो ऑलरेडी पहले से ही जेड प्लस सुरक्षा दी हुई है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से। उस समय तक तो वो भारतीय जनता पार्टी में भी नहीं आई थी जब उनको जेड प्लस सुरक्षा दे दी गई थी।
हुँ, हुँ।
और ये उस समय दी गई थी जब मुंबई में अ, उनकी मणिकर्णिका जो फिल्म रिलीज हुई थी उसके नाम पर जो उनका घर था उसको उद्धव ठाकरे के मुख्यमंत्री रहते हुए नगर निगम ने बुलडोजर लगा करके उसका एक बड़ा हिस्सा गिरा दिया था। और उस समय भी Kangana Ranaut बहुत आक्रामक तरीके से दो दो हाथ कर रही थी उद्धव ठाकरे के साथ। तो जिस तरीके से उद्धव ठाकरे की पार्टी के कुछ नेता उनको धमका रहे थे, तो उस खतरे को आसन्न देखते हुए उस समय सेंट्रल गवर्नमेंट ने, गृह मंत्रालय ने उनको जेड प्लस सुरक्षा दे दी थी। उनके पास वो सुरक्षा है। समय समय पर होम मिनिस्ट्री जिन जिनको इस तरह के, के सुरक्षा कवच दिए गए हैं उसकी समीक्षा करती रहती है। तो ठीक है, धमकी देना एक बात है और वही जो मैंने कहा है कि सीमाएं लांघना, उसके आगे बढ़ना दूसरी बात।
rahul gandhi की बात चल रही थी सर, rahul gandhi का आज से अमेरिका का दौरा शुरू होने वाला है। तो अक्सर जब वो विदेश जाते हैं तो एक नया ज्ञान लेके आते हैं और उनका ये दौरा अक्सर देखा गया है कि चुनाव से पहले होता है। अब जैसे विधानसभा के चुनाव हैं तो कैसे देखते हैं सर आप, इस बार कौन-सा ज्ञान लेके आएँगे? क्योंकि उनके अंकल सैम और अंकल सोरोस जो हैं, उनके लिए कुछ ना कुछ नोटिंग करके रखते हैं।
देखिए, rahul gandhi की प्रॉब्लम ही ये है कि वो किसी से ज्ञान लेते नहीं हैं, क्योंकि वो तो स्वयं सिद्ध महापुरुष है और जो स्वयं सिद्ध महापुरुष होता है उसको किसी से ज्ञान लेने की जरूरत थोड़ा है।
<laughs>
तो वो अमेरिका क्यों जाते हैं, यूके क्यों जाते हैं, दूसरे देशों की यात्राएँ क्यों करते हैं, वो अपने आप में एक रहस्य का विषय है। अ, दो साल पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब अमेरिका जाने वाले थे आधिकारिक दौरे पर भी, और चूँकि यूएन महासभा का सेशन भी सितंबर में ही होता है हर साल, तो उसको भी संबोधित करना था, तो rahul gandhi भी उस सेशन के कुछ समय पहले हफ्ते भर के लिए अमेरिका पहुंच गए थे।
जी।
अब कांग्रेस के लोगों से, उनके रणनीतिकारों से जब ऑफ द रिकॉर्ड बात की जाती है कि ये सितंबर में ही अमेरिका जाने का क्रम क्यों शुरू किया है rahul gandhi ने, तो उनका प्राइवेटली एक तर्क होता है, बल्कि मैं कहूँगा कि कुतर्क होता है। उनका कहना है कि साहब मोदी जी चूंकि अमेरिका और दूसरे देशों में जाकर के जो वहाँ भारतीय बसे हुए हैं उनसे इंटरेक्शन करते हैं, और इंटरेक्शन के दौरान वो कुछ ऐसा शो करते हैं कि जैसे 2014 से पहले तो इस देश में कुछ हुआ ही नहीं है और जो भी हुआ है वो गलत ही हुआ है, और कांग्रेस तो बड़ी पापी बल्कि महापापी पार्टी है, बड़ी भ्रष्टाचारी पार्टी है, उसने तो देश की इकोनॉमी को भी बर्बाद किया, देश की छवि को भी बर्बाद किया। जैसे 2014 से पहले तो पासपोर्ट की कोई कीमत ही नहीं थी और 2014 के बाद ही पासपोर्ट की कीमत भी है, सम्मान भी है, सारी चीज़ें हैं। और 2014 के बाद ही सारी प्रतिभाएं अब पूरी दुनिया में जो है वो, अ, उभर, उभर करके सामने आई हैं, जैसे 2014 के पहले तो कुछ हुआ ही नहीं है। तो rahul gandhi भी अब मोदी जी के उनकी निगाह में जो कांग्रेस के लिए दुष्प्रचार है उसको काउंटर करने के लिए अमेरिका जाते हैं, उनका ये कहना है। लेकिन सब जानते हैं कि rahul gandhi की मुलाकातें किन-किन से होती हैं, कहाँ-कहाँ वो जाते हैं, और उसके बाद जो आजकल, अ, सोशल मीडिया में और दूसरे तमाम क्षेत्रों में टूल किट का जिक्र होता है कि rahul gandhi जब जब विदेश यात्रा से लौटते हैं तो उसके बाद कुछ ना कुछ कांड हो जाता है, कुछ ना कुछ ऐसा होता है कि जिसकी वजह से वो सुर्खियों में आते हैं, या अलग-अलग कुछ, कभी कोई किसान के नाम पर आंदोलन शुरू हो जाता है, कभी कोई शाहीन बाग शुरू हो जाता है, कभी कोई दूसरे कांड शुरू हो जाते हैं। तो क्या ऐसा कुछ करने के लिए वो जाते हैं? तो ये अपने आप में एक रहस्य की तरह है, पर अब रहस्य भी नहीं रह गया है, क्योंकि श्रीलंका में जिस तरीके से घटनाएं घटी थी, बांग्लादेश में जिस तरीके से 5 अगस्त को शेख हसीना सरकार का तख्ता उलट दिया गया, वहां पर अमेरिका के एक पिट्ठू मोहम्मद यूनुस को कार्यकारी बना करके शपथ दिला दी गई, और वहां जिस तरीके के घटनाक्रम इस समय चल रहे हैं उसको लेकर के अब लोगों ने कहना शुरू कर दिया है कि एक्चुअल में बांग्लादेश जो है वो तो एक कहना चाहिए कि ट्रेलर है, असली जो टारगेट है वो तो भारत है, और भारत असली टारगेट क्यों है और उसके लिए कहाँ-कहाँ से किस-किस तरह की तैयारियां चल रही हैं, एक पूरा इकोसिस्टम है। इसके अलावा george soros से लेकर के, अ, कनाडा में, यूके में, यूएस में बैठे हुए कुछ दूसरे लोग भी हैं, वहाँ का डीप स्टेट भी है, पाकिस्तान का डीप स्टेट भी है, चाइना भी खार खाए ही रहता है। और ये सब नरेंद्र मोदी के तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद से तो कुछ ज़्यादा ही हत्थे से उखड़े हुए लोग हैं, ताकतें हैं। और ये अब 2029 का इंतजार नहीं करना चाहते, अ, अगले लोकसभा चुनाव का इंतजार नहीं करना चाहते। चुनाव के समय, लोकसभा चुनाव के समय मैंने अपने कम से कम 3-4 वीडियोस में एक rahul gandhi का वीडियो, एक भाषण दिखाया था, जिसमें वो कह रहे थे कि अगर तीसरी बार भी नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बन जाते हैं, मैनिपुलेशन करके बन जाते हैं, यानी चुनावी प्रक्रिया में हस्तक्षेप करके, मैनिपुलेशन करके अगर बन जाते हैं और आकर के फिर संविधान को बदलते हैं तो पूरे देश में आग लग जाएगी। इस तरह के भाषण rahul gandhi के हमने देखे हैं। अभी मणिशंकर अय्यर का हमने एक इसी तरह का बयान देखा कि बांग्लादेश में जो कुछ हुआ है वो भारत में भी हो सकता है। सलमान खुर्शीद ने कह, कह दिया कि साहब ऊपर से तो दिल्ली सब शांत लग रही है, जम्मू कश्मीर भी शांत लग रहा है, लेकिन कब बांग्लादेश की तरह यहाँ भी लोग जो हैं वो सरकारी बंगलों में घुस जाएं, कुछ कहा नहीं जा सकता। अभी पिछले सप्ताह ही जो कांग्रेस के नए, अ, गुरके हैं राकेश टिकैत, उनका एक बयान आया कि साहब वो गणतंत्र दिवस पर जब लाल किले पर, अ, चढ़ाई की गई थी, लाल किले पर जब हम पहुंचे थे, अगर उस समय ट्रैक्टर्स का मुंह जो है पार्लियामेंट की तरफ कर दिया जाता तो उसी समय बांग्लादेश जैसा कांड यहाँ हो जाता, ये तो ढूंढे भी नहीं मिलते, छुपते हुए घूमते। इस तरह की जो बयानबाजी हो रही है, ये सारे बयान, सारे घटनाक्रम, बांग्लादेश की घटना, ये जो अमेरिका का, पाकिस्तान का डीप स्टेट और जिस तरीके से आजकल अमेरिका के यहाँ पर जो राजनयिक हैं वो कभी असदुद्दीन ओवैसी से मुलाकात करते हैं, कभी चंद्रबाबू नायडू से, कभी रेवंत रेड्डी से, कभी उमर अब्दुल्ला से, कभी कुछ, अ, आंदोलन जीवियों को अमेरिकन दूतावास में बुला करके चाय पान पर उनसे चर्चाएं होती है, कभी जो इन्फ्लुएंसर्स हैं उनको बुला करके उनकी वर्कशॉप कराई जाती है। ये सब ये शो करता है कि नरेंद्र मोदी जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस समय अमेरिका को चुनौती दे रहे हैं, चुनौती किस तरीके से दे रहे हैं? चुनौती इस मायने में कि अमेरिका नहीं चाहता था कि रूस और यूक्रेन के बीच में जो युद्ध छिड़ा हुआ है, ऐसे में भारत रूस से कच्चा ईंधन खरीद करके उसको आर्थिक फायदा पहुंचाए या आर्थिक तौर पर उसको मजबूत करे। एस जयशंकर साहब ने एक बहुत महत्वपूर्ण बात अपने यूरोप दौरे के समय कही थी, जब किसी मीडिया कर्मी ने उनसे पूछ लिया था कि साहब भारत रूस से ऐसे समय क्यों ईंधन खरीद रहा है जब वो और यूक्रेन आपस में भिड़े हुए हैं, युद्ध चल रहा है। तो एस जयशंकर ने कहा था कि जितना हम अपनी ऊर्जा जरूरतों के लिए रूस से ईंधन खरीदते हैं पूरे महीने में, उतना तो यूरोपियन कंट्रीज सुबह से लेकर के दोपहर तक खरीद लेते हैं। तो क्या यूरोपियन कंट्रीज भी रूस की मदद कर रहे हैं? और उन्होंने कहा कि हम इंडिपेंडेंट हैं, हम संप्रभु राष्ट्र हैं, हमें पता है कि हमारी ऊर्जा जरूरतें कैसे पूरी होंगी और कहाँ से पूरी होंगी। हम किसी के गाइडेड कंट्री नहीं हैं, हम स्वतंत्र रूप से फैसले लेने वालों में से हैं। अमेरिका को सबसे ज़्यादा पीड़ा किस घटना से हुई? तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जी सेवन समिट में इटली की यात्रा हुई थी। दूसरी उनकी जो यात्रा थी और आधिकारिक पहली यात्रा थी वो रूस की थी, मॉस्को की थी। और वहां जाकर के उन्होंने न केवल जफ्फी डाल करके राष्ट्रपति पुतिन के साथ बातचीत की, बल्कि उसके बाद वो यूक्रेन की यात्रा पर भी गए। और रूस और यूक्रेन की जो दो यात्राएं नरेंद्र मोदी ने की हैं, इसी से अमेरिका को आग लगी हुई है। उसको लगता है कि हम सामरिक और रणनीतिक साझेदार तो हैं, हम क्वाड में चार देश जो जापान, ऑस्ट्रेलिया, भारत और अमेरिका मिलकर के एक संगठन खड़ा किया जो चीन के खिलाफ माना गया, उसमें तो शामिल हैं, पर भारत के प्रधानमंत्री अब इतना इंडिपेंडेंटली फैसले ले रहे हैं वैदेशिक नीति को लेकर के कि उनको किसकी यात्रा करनी है, कहाँ की यात्रा करनी है, किससे मिलना है, किससे खरीदना है, किससे नहीं खरीदना है, वो सारे फैसले खुद ही लिए जा रहे हैं। अब हम हमारी इज्जत तो दो कौड़ी की रह गई है। और मास्को की जो यात्रा थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, वो ऐसे समय हुई थी जब नाटो देशों का सम्मेलन वॉशिंगटन में हो रहा था, अमेरिका में हो रहा था। तो अमेरिका के लिए वो और भी असहज करने वाली और शर्मनाक घटना हो गई।
तो अमेरिका भले ही प्रत्यक्ष तौर पर जो कहता रहे, पर भारत से और ख़ास तौर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से खार खाए बैठा है। लेकिन अमेरिका और ये डीप स्टेट वाले और वो सारा इकोसिस्टम, इंक्लूडिंग मैं ये rahul gandhi और तमाम लोग जो गलतफहमी के शिकार हैं, इनको ये बड़ी भारी गलतफहमी है कि बांग्लादेश की तरह यहाँ वो कुछ गुल खिला सकते हैं। ये लोग अगर भारत को बांग्लादेश समझने की भूल कर रहे हैं तो ऐसी मुंह की खाएंगे कि पूरे जीवन याद रखेंगे कि भारत क्या है, बांग्लादेश क्या है और सारे कंट्रीज जो भी साजिशों में शामिल हैं उनकी औकात क्या है, वो कहाँ और कौन सी भुरभुरी मिट्टी पर खड़े हुए हैं। आज का जो भारत है ये वो भारत है जब पूरी दुनिया कोविड काल में कराह रही थी, लोगों की जान बचाने के लिए भी लाले पड़ रहे थे, सारी अर्थव्यवस्थाएं चौपट हो रही थी, डिरिल्ड हो रही थी, और भारत एकमात्र ऐसा देश है आज की तारीख में भी जिसकी जीडीपी अभी भी सात प्रतिशत के आसपास बनी हुई है। आज ही पहली तिमाही के आंकड़े आए हैं, सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट पर हमारी जीडीपी अभी भी खड़ी हुई है। पूरी दुनिया में और एक भी देश नहीं है जो पांच प्रतिशत से ऊपर भी अपनी जीडीपी शो कर रहा हो। तो ऐसे में अगर हम दो हज़ार सत्ताईस अट्ठाईस तक विश्व की थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने जा रहे हैं, तो ये अमेरिका तो क्या पूरी दुनिया के लिए ही एक जेलिसी का विषय है, ईर्ष्या का विषय है। इसलिए हमारे रास्ते में तमाम तरह के कांटे बिछाने की कोशिश तो करेंगे, लेकिन हमारे बिना दुनिया चल नहीं पाएगी, ये भी नहीं चल पाएंगे, अमेरिका भी नहीं चल पाएगा। ये अमेरिका भी जानता है और दूसरी ताकतें भी जानती हैं। और इस पर भी आखिरी बात कह करके अपनी बात खत्म करूंगा।
हम्म, हम्म।
सितंबर के महीने में चूंकि यूएन, अ, जनरल असेंबली का सेशन होता है, पिछले दो साल से नरेंद्र मोदी खुद नहीं जा रहे थे, हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर साहब जा रहे थे। ये जो तमाम तरह की खबरें आ रही हैं कि जी बांग्लादेश में अमेरिका के डीप स्टेट ने ये कर दिया, वो कर दिया, अब अगला टारगेट भारत है, तो इस बार नरेंद्र मोदी ने फैसला किया कि मैं खुद ही अमेरिका जाता हूं।
जी।
ये वो प्रधानमंत्री है, ये वो भारत है बदला हुआ जो अमेरिका जाकर के अमेरिका की आंखों में आंखें डाल करके बात करेगा और वहां भारतीयों को भी वो संबोधित करने वाले हैं। ये भी प्रोग्राम अब तय कर दिया गया है। तो नरेंद्र मोदी बताएंगे वहां जाकर के कि हम इन गीदड़ भभकियों से डरने वालों में से नहीं हैं।
Sir, end of this show, Assam में जुम्मे की नमाज पढ़ने के लिए जो दो घंटे का ब्रेक मिलता था, हिमंता सरकार ने उसे ख़त्म कर दिया है। इसके बाद से ही ओवैसी, फारूक अब्दुल्ला अपनी भड़ास तो निकाल ही रहे हैं, लेकिन तेजस्वी यादव, अखिलेश यादव ये भी टेंशन में आ गए हैं, जबकि इसे सबकी सहमति से लागू किया गया। क्या कहते हैं सर?
नहीं, नहीं, सबकी सहमति हो या ना हो ये भी विषय नहीं है। विषय ये है कि ये भारत है। विषय ये है कि केवल मुसलमानों को ही शुक्रवार को दो घंटे की नमाज के लिए मोहलत क्यों? जो बाकी के आपके हिंदू आबादी भी है, क्रिश्चियंस भी हैं, आपके पारसी भी हैं, जैन भी हैं, बौद्ध भी हैं, वो उन सबको भी प्रेयर के लिए क्या इसी तरह की छुट्टियां दी जाएंगी? और ये ये मोहलत और ये परंपरा और ये नियम, ये कायदा, ये कानून किसने बनाया था, क्यों बनाया गया था? जो मुस्लिम कंट्रीज हैं उनकी छोड़ दीजिए, पर हम तो मुस्लिम कंट्रीज नहीं हैं। हम तो एक सोकॉल्ड धर्मनिरपेक्ष देश हैं जहां की 80% से अधिक आबादी हिंदुओं की है। और बिल्कुल सही कहा हिमंता बिस्वा शर्मा ने, आपको अगर नमाज अदा करनी है तो वो तो 15-20 मिनट में हो जाती है, दो घंटे क्यों चाहिए आपको? तो इसलिए अगर इस तरह की व्यवस्थाएं अतीत में किन्हीं तुष्टीकरण की राजनीति करने वाले दलों की सरकार ने की है तो वो गलत थी, उसमें ये सुधार किया गया है।
सर, आपने मेरे शो के लिए समय निकाला और मेरे दर्शकों को जानकारी दी। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। थैंक्स।
जी, thank you so much.
जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद।